सब को नमस्कार पिछले महीने जब दिल्ली में बहुत तेजी से करोना के केसस बढ़ने लगे और हम सब देख रहे हैं कि यह वाली करोना की वेव कितनी खतरनाक है बहुत ज़ादा संख्या में इसमें लोग सीरियस हो रहे हैं अस्पतालों की ज़रूर पढ़ रही है आईसीओ की ज़रूर पढ़ रही है काफी ज़ादा लोगों की मौत भी हो रही है तो 20 अप्रेल को मजबूरी में हमें दिल्ली में लॉकडाउन लगाना पड़ा था केसिज लगातार बढ़ते जा रहे थे लगातार बढ़ते जा रहे थे लॉकडाउन लगाने की वज़े से और भी अन्ने कई कारणों की वज़े से 26 अप्रेल को आके 35% positivity rate बढ़ गया था 35% बहुत ज़ादा होता है मतलब 100 लोगों का अगर हम टेस्ट करते थे तो 35 लोग उसमें positive निकलते थे 26 अप्रेल के बाद से चुकि lockdown लगाया था एक तरह से थोड़ी सी chain तूटनी चालू हुई थी इसकी करोना की 26 अप्रेल के बाद से धीरे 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 cases कम होने चालू हुए और अब पिछले एक दो दिन के अंदर 23% 35% से 23% positivity ratio आ गया है तो cases कम होने चालू हुए है दिल्ली के अंदर इसमें आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा सहयोग रहा दिल्ली के लोगों ने जम के सहयोग किया आप लोगों ने lockdown का पूरी तरह से पालन किया और यह हम सब लोगों की अपने परिवार की जिन्दगी और उनके स्वास्थे की बात है हम किसी पे कोई भी किसी पे एहसान नहीं करा हम सब के अपने लोगों के स्वास्थे की और जिन्दगी की बात है इस lockdown के period को हमने संसाधन health infrastructure को और मजबूत करने के लिए इस्तिमाल किया कई जगे नए oxygen beds तयार किये गए सबसे बड़ी दिक्कत दिल्ली में oxygen की आई है नॉर्मल टाइम में जितनी oxygen चाहिए होती है अस्पतालों में उससे कई गुना oxygen की जूरत पढ़ने लगी क्योंकि अब जितने भी मरी जाते थे करोना में उन सब को oxygen की जूरूरत थी तो कई गुना oxygen की जूरूरत अचानक पढ़ने लगी पिछले कुछ दिनों में केंदर सरकार के साथ मिलके और हाई कोट और सुप्रीम कोट के आदेशों से केंदर सरकार के सहयोग से अब oxygen की स्थिती दिल्ली के अंदर काफी सुधरी है पिछले कई दिनों में पिछले कुछ दिनों में अब इस तरह की बातें सुनने को नहीं मिलती की इस अस्पताल में दो घंटे की oxygen रह गई उस अस्पताल में आदे घंटे की oxygen रह गई यहाँ पर केसी की oxygen से मौत हो सकती है अब इस तरह की बातें सुनने को नहीं मिल रही है तो इस lockdown के period को हमने अपने अपने सिस्टम को भी सुधारने में काफी मदद काफी प्रयास किये पिछले कुछ दिनों से वैक्सिन को भी बड़ी तेजी के साथ वैक्सिनेशन का कारेकरम शुरूर किया गया है आप मेंसे जितने लोगों ने वैक्सिन लगवाया उन्होंने देखा होगा कि दिल्ली सरकार ने जो स्कूलों में इंतिजाम किये हैं वो कितने शांदार इंतिजाम किये हैं सब लोग इसकी तारीफ कर रहे हैं सब लोगों को अच्छा लग रहा है हमारी युवा बढ़ चड़ के वैक्सिन लगवा रहे हैं यहां तक कि दिल्ली के आसपास के ए Reid के लागों से भी लोग दिल्ली में आखे वैक्सिन लगवा रहे हैं. वैक्सिन के स्टॉक की कमी है, इसमें हमने केंदर सरकार से सहयोग मांगा है. मुझे पूरी उम्मीद है जैसे केंदर सरकार अन्य बातों पे भी सहयोग करती रही है इसमें भी हमारा पूरा सहयोग करेगी पिछले कुछ दिनों में सब लोगों से मेरी बात हुई है व्यापारियों से, महिलाओं से, युवाओं से अलग-अलग किसम किसम के लोगों से बात हुई है और सबका ये मानना है कि करोना के केस कम तो हुए है लेकिन अभी भी बहुत हैं 23% अभी भी संक्रम अंदर है अभी ढिलाई नहीं दी जा सकती है अभी समय नहीं आया है ढिलाई देने का तो सबका ये मानना है कि अभी लॉकडाउन को और एक्स्टेंड करने की जरूरत है अभी और इस कड़ाई को अभी थोड़े दिन और बरकरार रखने की जरूरत है यह तो अभी जो हमने हासिल किया वो भी खतम हो जाएगा और जैसा मैंने कहा कि ये इतना मुश्किल दौर है ये वाली वेव इतनी खतरनाक है इतने लोगों की मौत हो रही है तो जान है तो जहान है अगर जिंदगी बचेगी तो बाद में और बहुत कुछ कर लेंगे जिंदगी में सबसे पहले इस टाइम जिन्दगी बचाना है तो इसलिए सरकार ने आप सब लोगों के फीड़बैक के अधार पे आप सब लोगों की इसके अधार पे मजबूरी वश अभी एक हफ़ते का लॉकड़ान और बढ़ाया जा रहा है कल सुबह पाँच बज़े ये लॉकड़ान खतम होना था लेकिन अब ये अगले सोमवर को पाँच बज़े तक के लिए बढ़ाया जा रहा है और इस बार थोड़ा सा और सक्त किया जा रहा है कल से दिल्ली के अंदर मेट्रो भी चलना बंद हो जाएंगी हमारी कोशिश है कि जितना जादा इसको lockdown को सक्त किया जाएगा उतना तेजी से हम सब लोग corona पे काबू पाएंगे मेरी आप सबसे निवीदन है जिस तरह से अभी तक आप लोगों ने सरकार का साथ दिया जिस तरह से अभी तक आप लोगों ने पूरा lockdown का पालन किया इस तरह से आने वाले समय में भी आप सब लोग lockdown का पालन करेंगे नमस्क्राइब